कुछ क्यारा और १ाइक बّॉल शिव थालओ ís पंग ऑब हो गया है और मॉन्सून शिजन स्टार्ट बॉल तो ऐसे प्रइक स्किन के क्या एक आसा करें बोख दॐल अर्मम में ऊहलो जाती है और करो चैल सक्डा हम थाचा आज एक हम ज Elsे इस फेस-पन कि अबने स्किन की केर करें कि मॉन्सून की बहुती साथ में पड़ी पढ़ा जाती है तो ऐसी रेमेडी बनाई है जिसको आप फेस पैक की ताड़ भी यूज कर सकते हैं तो इससे आपके इसकिन एकदम ग्लो करेगी क्योंकि धलती उम्र का एहसास हमें सबसे पहले अपनी इसकिन से होता है और इसकिन पर अंचाही जुर्रियां दाग दब्बे जो आ जाते हैं बारीक लकीर आ जाती हैं तो वो इसकिन की रौनक को गायब कर देती हैं और कुछ नैच्रल रेमेडी जून कर सकते हैं जिसके फैक्ट काफी अच्छी होते था हैं तो यहां पर लिया है मैंने दो चमच बेज़ू का आण्टा यह मार्केट में भी है और आप घर पर भी इसको बना सकते हैं स्किन वाइडनिंग के लिए काफी अच्छा है फिम्पल्स रोकता है और अब हमने लिया है दो चम्मच्य चावल का आटा इसकी एक मैंने चावल का आटा कैसे बनाए वीडियो बनाई आप उसको जरूर देख लीज पीडियो खाने मेंदि फ्की में बनाए यह हैकुआ और इसकी काफी चोड में चोर्थी आप अच्छी तरह मिक्स कर लीजिये इसमें हमने कस्टूरी हल्दी करती है और एक दम बेदा निखार देती है और ग्लोइंग तो अब आप इन सभी इंगेडियाइंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यह यूज करने के लिए रैडी है इसमें मैंने लाल डाल डाली है जो की नैचरल क्लिंजर है संटेन को भी रिमूव करता है और इसकि को एक्सफॉलियेट भी करता है और इसको अब हम एक कंटेनर में भरकर रखेंगे क्योंकि मौनसून स्टार्ट हो गए है और यहां मौनसून में बहुत ही ज्यादा मौस्चर होता है जिसकी वजह से यह खराब हो सकता है तो आप इसको एर टायट में भरकर रखें और जब होती बढ़िया एक फेस पैक की तरह भी काम करेगा और फेस वाश की तरह भी आप इसको यूज कर सकते हैं तो इसको आप अलग तरीके से अलग अलग टाइम पर यूज कर सकते हैं इसका वर्क काफी मल्टी पर्पस है और इसमें कस्तूरी हल्दी डली है जो की ओएल को कंट प्रवियल भी है जो की पिंपल्स की वज़े से जो बैक्टिरिया पैदा होते हैं उनको भी कंड्रोल करती है डीप क्लीन करती है तो आपको कैसे यूज करना है आप इसको रोज वाटर में मिलाकर यूज कीजिए या अलोविरा के साथ यूज कीजिए अगर आपकी जादा ही कुलिए प्चे जादा ओयलि स्किन है तो आप इस निवु भी मिला सकते है अगर सैंसिटिव इसकिन है तो आप इसको एसको भी कर सकते हैं और इसको एधिए में समकने लगेगी और एक दम साफ हो जाईग आपकी और पिम्पल्स की प्रॉब्लम बिल्कुल दूर हो जाएगी काफी हद तक आपके पिम्पल्स और इसके जो मार्क्स हैं वह एकदम हलके हो जाएंगे तो आप इसको इस तरह से इसके प्रॉब्लम बिल्कुल दूर दूर हो जाएंगी अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भे हैल्फुल रही हो आपके लिए तो आप इसको शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंट्स के साथ और वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स दीजिए कि आपको कैसी लगए